सभी किसान भाईयों को मेरा तहे दिल से नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है सिवन कुमार और इस चैनल पर आपका स्वागत है इस वीडियो में हम बात करेंगे विवेरिया बेशियाना की बिवेरिया बेशियाना एक कीट नासक है। जिसका उपयोग गेहों की वुईाई में और सरसों की वुईाई में किया जाता है। इसकी खास बत की है कि यह फूर्ल्ल रूप से जैविक है और आज के सम spill में जैवी कीट नासक आवय सक इसलिए हो गया है कि यह जो राषाइनिक कीट नासक है यह हमें भी नुक्सान देते हैं क्योंकि गहूं को हम ही खाते हैं अब बवीरा बेशियाना का प्रियोग कैसे करना है दोस्तों इसका प्रियोग डारेक्ट नहीं होता है कि आप ऐसे यूरियम मिला कर डाल दे इसका प्रियोग इस तरह नहीं होता है तो इसका प्रियोग कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगा और मैं आपको बता दू बवीरा बेश याना 100 रुपे किलो ब्लोक से मिल रहा है जिस पर आपको सबसीड़ी भी मिल जाएगी तो ब्लोक से खरीदे वहाँ से आपको सस्ता पड़ेगा और जो मार्किट से खरोद रहे वहाँ पर 2300 रुपे परती किलो मिल रहा है आएए देखते हैं इसका यूज कैसी करते हैं किसान भाईयो एक किलो ब्यूवेरिया बेश याना तयार करने के लिए आपको सबसे पहले चाहिए 15 किलो देशी खाद लगबग 15 किलो हो जाएगा तीन बाल्टी आप ले लीजिए और ये देशी खाद आपका गीला होना चाहिए अगर गीला नहीं है तो इसमें थोड़ा सा पानी का छिलकाव कर लिए उसके बाद आपको इसे एक पल पर फैला लेना है और इस पर डाल देना है एक किलो ब्यूवेरिया बेश याना और फिर अपने हातों से अच्छी तरह से इसे मिला दीजिए और जो खाद की डली है उस ऐसे लपेट कर रख देना है और दस दिन तक आपको ऐसे ही रखना है और बीच में एक दो बार इसमें पानी का छिटकाव कर देना है फिर इसका परियोग आप गहुं की बुवाई करते समय आप बिखराव इसका कर सकते हैं जुटाई से पहले यह बहुत ही अच्छा असर जिशे आपकी दीमक जो है विल्कुल खेट से लिए खत्न कर देगा आसा है दोस्त आप सब कुछ सबज गए होंगे और अगर आप फितना सका यूज करेंगे तो आप विवेरा बेश याना का ही यूज करेंगे क्योंकि यही सबसे बैस्ट है क्योंकि यह पूर्ण रूप स जेविक है इसी तरह एक वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए वीडियो को लाइक कर दीजिए धन्यवाद